सत्तावन सीटें जीतने वाले एकनाथ शिंदे ने गृह मंत्री अमित शाह की नाक में दम कर दिया है। आपको बता दें, पहले तो शाह ने शिंदे को मनाया, लेकिन अब धमकी दी जा रही है। ऐसे में एकनाथ शिंदे शरद पवार के संपर्क में हैं और तो और सूत्रों के हवाले से खबर यहां तक निकलकर सामने आ रही है कि राहुल गांधी ने एकनाथ शिंदे को मुख्यमंत्री पद का ऑफर दे दिया है। अब ऐसे हालातों में क्या एकनाथ शिंदे पलटी मारेंगे? क्या एकनाथ शिंदे भी उद्धव ठाकरे की तरह भारतीय जनता पार्टी को ठिकाने लगा देंगे? क्योंकि एकनाथ शिंदे की तरफ से bjp से जो डिमांड की गई है, जो शर्त रखी गई है, उसके बाद से बवाल खड़ा हो गया है। तो एकनाथ शिंदे ने क्या शर्त रखी है, पहले आप खबर देखिए, फिर अमित शाह की किस धमकी के बाद से फंस गया है पेच, उस पर आते हैं। आपको बता दें, खबर तो पहले ही निकलकर सामने आ गई थी कि आज के दिन एकनाथ शिंदे बड़ा फैसला लेने वाले हैं और ऐसा फैसला लेने वाले हैं उससे भारतीय जनता पार्टी की टेंशन बढ़ने वाली है। खबर भी मौजूद है, खबर आप देखिए नव भारत टाइम्स की, इसमें लिखा भी हुआ है कि महाराष्ट्र से बड़ी खबर, एकनाथ शिंदे शनिवार को लेंगे बड़ा फैसला, bjp की टेंशन बढ़ने के आसार। तो अब ये फैसला ले लिया गया है। एक तरफ जहां एकनाथ शिंदे ने फैसला लिया है या फिर यूं कहें भारतीय जनता पार्टी से डिमांड की है, वहीं दूसरी तरफ INDIA गठबंधन की तरफ से एकनाथ शिंदे को बड़ा ऑफर दे दिया गया है। तो क्या ऑफर दिया गया है आपको बताएंगे, लेकिन उसके पहले एकनाथ शिंदे ने अमित शाह से क्या बड़ी डिमांड कर दी है फटाफट से बता देते हैं। खबर निकलकर सामने आई है, बिग ब्रेकिंग चलाई जा रही है, आप देख भी सकते हैं, इसमें लिखा भी हुआ है कि शिंदे ने विधान परिषद अध्यक्ष पद मांगा है और इसी के साथ सरकार से 12 मंत्री पद भी मांग लिए हैं। तो एक मुख्यमंत्री पद के बदले आप देख सकते हैं कि एकनाथ शिंदे अमित शाह से कितनी बड़ी डील करने की तैयारी में हैं। एक तरफ जहां स्पीकर का पद मांगा गया है, वहीं दूसरी तरफ 12 मंत्री पद मांग लिए गए हैं। और जो मंत्री पद मांगे गए हैं ये कोई छोटे मोटे विभाग नहीं है, गृह विभाग मांग लिया गया है और तो और वित्त मंत्रालय भी मांग लिया गया है। अब ये भारतीय जनता पार्टी एकनाथ शिंदे को देने के लिए तैयार नहीं है। ऐसे में एकनाथ शिंदे बड़ा खेला करने की तैयारी में हैं। फिलहाल खबर तो पहले ही निकलकर सामने आ गई थी कि किस तरीके से एकनाथ शिंदे शरद पवार के संपर्क में हैं, किस तरीके से एकनाथ शिंदे ने अमित शाह की मीटिंग को छोड़कर और महायुति की बैठक को टालकर शरद पवार के करीबी जितेंद्र आव्हाड के साथ मीटिंग की है। अब मुलाकात का असर कितना तगड़ा होने वाला है इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि सीटों का गणित भी पलटता हुआ नजर आ रहा है। अगर महाराष्ट्र में सीटों के गणित की बात की जाए तो यहां पर टोटल विधानसभा सीटें होती हैं 288 और बहुमत होता है 145 का।
ऐसे में अगर एकनाथ शिंदे भारतीय जनता पार्टी से नाराज होकर INDIA गठबंधन के साथ चले जाते हैं और तो और अजीत पवार भी उनका साथ देते हैं, तो पूरा का पूरा खेल पलट सकता है। आप देख भी सकते हैं, अगर महाराष्ट्र की बात की जाए तो एकनाथ शिंदे के पास सीटें हैं सत्तावन, उद्धव ठाकरे के पास हैं बीस, अजीत पवार के पास है इकतालीस, शरद पवार के पास हैं दस, कांग्रेस के पास हैं सोलह और समाजवादी पार्टी के दो विधायक हैं। टोटल होता है एक सौ छियालीस का, बहुमत होता है एक सौ पैंतालीस का। इसीलिए एकनाथ शिंदे आप समझ सकते हैं कि आखिर क्यों गृह मंत्री अमित शाह पर दबाव बनाने की स्थिति में साफ दिखाई दे रहे हैं। एकनाथ शिंदे खेला करने की तैयारी में हैं। एकनाथ शिंदे मुख्यमंत्री पद की कुर्सी छोड़ने के लिए तैयार नहीं हैं और मुख्यमंत्री पद की अगर कुर्सी छोड़ेंगे तो कितना बड़ा ऑफर दे दिया है या फिर यूं कहें कितनी बड़ी डिमांड कर दी है, समझने वाले अपने आप में समझते हैं। आपको बता दें, महाराष्ट्र में ऐसा कभी भी नहीं हुआ है कि जिसके पास मुख्यमंत्री पद हो उसके पास गृह विभाग नहीं हो। इसीलिए एकनाथ शिंदे ने पेच फंसा दिया है। एकनाथ शिंदे का कहना है कि मुख्यमंत्री पद देना है तो दो, नहीं देना है तो नहीं दो, कोई बात नहीं, लेकिन गृह विभाग तो मुझे ही चाहिए। तो एकनाथ शिंदे खेल गए हैं। एक तरफ एकनाथ शिंदे ने डिमांड कर दी है, वहीं दूसरी तरफ राहुल गांधी ने भी सीडब्ल्यूसी की मीटिंग बुलाई है और इस मीटिंग को लेकर सूत्रों के हवाले से खबर यह निकलकर सामने आई है कि राहुल गांधी ने साफ कह दिया है कि सिर्फ ईवीएम को दोष देने से कुछ नहीं होगा, हमें अपना संगठन मजबूत करना होगा और राहुल गांधी संगठन मजबूत करने के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हैं। आपको बता दें, एकनाथ शिंदे कांग्रेस के भी संपर्क में हैं और तो और एकनाथ शिंदे को कांग्रेस की तरफ से मुख्यमंत्री पद और गृह विभाग भी ऑफर कर दिया गया है। तो INDIA गठबंधन की तरफ से ऑफर दिया जा रहा है, वहीं दूसरी तरफ अमित शाह धमकी देते हुए नजर आ रहे हैं। आपको अच्छे से याद होगा कि जब एकनाथ शिंदे अमित शाह की मीटिंग में नहीं पहुंचे थे तो अमित शाह ने किस तरीके से भरी मीटिंग में धमकी देते हुए कह दिया था कि बागी खड़े होने की हिम्मत ना करें। तब तो एकनाथ शिंदे चुप हो गए थे, लेकिन अब एकनाथ शिंदे ने खेला कर दिया है। फिलहाल एकनाथ शिंदे ने जहां एक तरफ बारह मंत्री पद मांग लिए हैं, स्पीकर का पद मांग लिया है, वहीं दूसरी तरफ विधायक दल की जो बैठक नहीं बुलाई जा रही है उसको लेकर भी एकनाथ शिंदे नाराज दिखाई दे रहे हैं। एकनाथ शिंदे भी ये अच्छे से समझते हैं कि अमित शाह क्या करने की तैयारी में हैं, इसीलिए एकनाथ शिंदे ने साफ-साफ कह दिया है कि पहले तो विधायक दल की बैठक बुलाइए, विधायक दल का नेता चुनिए, फिर इसी के बाद चर्चा होगी कि किसको कौन सा मंत्रालय देना है, कौन सा मंत्रालय नहीं देना है। मतलब एकनाथ शिंदे ने साफ कर दिया है कि पहले विधायक दल का नेता चुनाया जाएगा, फिर उसके बाद मंत्रालयों का बंटवारा होगा। तो आप देख सकते हैं कि एकनाथ शिंदे अड़ गए हैं और एकनाथ शिंदे के इसी खेल में अमित शाह बुरी तरीके से फंसते हुए नजर आ रहे हैं। जब ठीक एक दिन पहले ये तस्वीर निकलकर सामने आई थी तब तो ऐसा लग रहा था कि कुछ ही घंटों में महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री कौन होगा इसका आधिकारिक ऐलान हो जाएगा, लेकिन एकनाथ शिंदे ने पेच फंसा दिया है। एकनाथ शिंदे ने बड़ा दांव चल दिया है।
एकनाथ शिंदे खेल गए हैं। अब इस खेल में अमित शाह क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन फिलहाल एकनाथ शिंदे अपने गांव सतारा में हैं। आपको बता दें, जब दिल्ली में बैठक हुई थी तब एकनाथ शिंदे ने साफ कर दिया था कि मुंबई में बैठक होगी तभी तय होगा कि कौन मुख्यमंत्री बनने वाला है, लेकिन मुंबई की बैठक को टाल दिया गया है। एकनाथ शिंदे अपने गांव पहुंच गए हैं और अमित शाह का फोन उठाने के लिए तैयार नहीं है। अब इसमें आपको क्या लगता है, इस खेल में कौन बाजी मारेगा? अमित शाह घुटनों पर आएंगे या फिर कि एकनाथ शिंदे खेला कर देंगे? इस बार महाराष्ट्र में एनडीए सरकार बनाएगी या फिर कि इंडिया गठबंधन तख्ता पलट करने वाला है? इस सवाल के जवाब में इस पूरी खबर पर, शिंदे की डिमांड पर, अमित शाह की हालत पर आपकी क्या राय है? महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री कौन होगा? इस सवाल के जवाब में आप जो भी सोचते हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज्वाइन करें। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।